नमस्कार हाम्रो चानल मा तपाइले स्वागत छा आमी ब्रेकप को कुरा करशं, समंद भीछेत को कुरा करशं, अथबा पीडा को कुरा करशं मैंना कुने समंद बन्छन बने पचारी टूट छन तर बन्दे नमने कुछ समंद टूटने चान्च कती उन्छा त સ્સ્લે સૂને સુને સમંદ્દાને છઈને તરતે ટૂટ્યો આનેર इस्तो हुना पनी सक्षा किने कि आज आ हमी संगय उटातेस्ते कथा छ जुन कथा मा वहाको सम्वन्दकी हो था छई न तरपनी वहाको ब्रेक आप पायको छा यो कथालाई अंकीता सर्माजीले लेकनु वायको हो र यो कथाचे आयुशा कोतरफबाताले लेखे को कथा हो कथा लाई अंतिम सम्मसुनिदी नो हला रा मन परे माचे लाईक, कमेंट, रश्वार गर नो हला सब पई जाना वे सुलाव नो हला रा इस्ते इस्ते कथा अनि उपन्यास को लागी हम्रो चानल लाई सब्सक्राइब गर न भाने नविर्शा नो हला कुरा आज बंदा लगबग तिन मर सागारी को हो आईतबार को दिन थियो मा इस्ते 11 बजी तिरा पार्क गालरी विजिट करना कोई को थिये तेहां युटा एक्जिबीशन थियो मा प्राए धिरेईन एक्जिबीशन हरुमा जाने कर थे बड़ दिस टाइम दिस एक्जिबीशन चेंजड मा लाइफ फरेवर एसको शुरुवा तेही बाटबायो अनि मलाई बिर्शान नसकी ने एउटाप आर्टिये रगयो यह बनम मलाई देखाउन नसक ने चोड़तिये रगयो एक्जिबीशन निक्के इने राम्रो थियो तेहां देखाईये का सपपई चित्रकलाहरु एक्टमे राम्रो थियो एक्टमे सुन्दर थियो त्या बयको सपपई आट अरुमा तेजैं मेरो नजर एउटा पेंटिंग मा गयर रोकियो आर्टिस्टको नाम तोया विवेंड़िये को थियो त्यो एक्टमे इने राम्रो थियो Really it was a masterpiece मा करीब एक कपई अंडा सम्मा एक औहर तो पेंटिंग हेरे को हेरे भाय को थियो और तो भाय का और पेंटिंग हेरे रामा घर अफ़र किये ते थी पेला समाता सपपई कुराया मेरो लागे एक तमे नॉर्मल थियो जब आमा घर आये मेरो फोन मा युटा नोटिफिकेशन आये को थियो इंस्टाग्राम बाटा आकास has requested to follow you, accept or decline यो नाम मेरो लागे familiar थिये न ते बाईरा मेले वास्ताने गरी न नोग ते औरकु मेसेज रिक्वेस्ट को पनी नॉटिफिकेशन आयो ते मेसेज रिक्वेस्ट पनी ते आकास को थियो ए यू दियर, I want to talk to you something about an exhibition यू मेसेज देखना साथ माले अचम मा लागे औनी I was forced to reply मैले बाने, how can I help you बाने रा अनि त्या बाट शुरू भायो, आकास रा, आयू साको कथा कुरा हुदेई गवायो, थाहा भायो, ते पेंटिंग जुनलाई मा एक खंटासम मा हेरेको हेरे भायको थिये ते उसले ने बनायको रहे शा हामरो सोच मिलने, इंट्रेस्ट मिलने, अनि दुबई जाना लाई आर्ट वाने पचे एक तमे मन परने ते बाएकारे होला, साहिद कुरा धेरेईने रमाईलो हुदे गवायको थियो हामरो दिनाउं जसो कुरा हुना धाले उसले तमलाई एक्जीबिशन मा देखे कुपने रही शा तर मेरो लागे आकास अज़ेई पने अपरेचित थियो दिनाउं बोलने साथी तब इचके कुथियो तर पने रियालिटी मा बने कईले देखे कुथी हिना उसलाई तिसेले हामिले एक और कालाई भेटने डिचीजन लियो अनि हामि बोलन थालेको करीब एक माईना पची हमरो भेट भयो दरबार मारको हिमालाईन जाबामा मनमा हल का डर लागी रहे कुथियो एसरी कसलापनी भेटे कुथी नयो वान्दा अगाडी नया अनुबव मनमा चुट्टे उचुक्ता बड़ी रहे कुथियो अनि अनेको भावना का साथ हामरो भेट भयो कुरा भयो कफी खायम अनि करफ अरकेम साइध हामरो जिबन माई उटा नया मोडाउनला होला भेट भय को सोच्थे अनि हामरो भेट भय पाची हामि माई उटा नपत्यारुने चेंज आयेको सीயो हामरो जँन बड़ी कुरा होना लागयो माला उसको कुरा जत्ती रामर लागद फेट्तिने रामर लागना थालेको सीयो दिनो कुरा गरेर निवला हामिलाई एकरकाकू बानी परना थाले कुछियो मानाओ हामि मद्ने कुने एक न बल्दा मन भार होने मन आत्ती न थालने भआएकु थियो मन चर्टपट भएरा भाईतारी न थाल ते उसंग कुरा नहुदा अनě उसको मेसेज आये सी, लागतियो शरीला जुन आत्माले छोडे रगोये कुछियो, त्यों फरके राये कुछ़ा, एस्ते अनुफवबुन थाले कुछियो. थाः चायीना, यो जुन मैले और हामिलाई बनने सोचे, तो साथ चे हामिलाई ने वाय कुछ यो या यो कथा को पात्र ममात्र थियें जसला यो सबई अनुवा बई रहे कुछ यो समय रपरिस्तिती मिल्ला साथ हमने ये करका संगा भेटने संगे बसने टाइमी स्पेन करना थालें उसको लागी जनजन माया बढ़ना थाले को महसुस करते थिये मा तरमन मा अनेक भावना उत्पन नहुने गर थियो मा आफुलाई आफने होस मा पाउना छाड़े को अनुफाप करते आखा बंद गरना साथ उसको मुहार को चित्र मेरो आखा अगाड़ी कोरी न धाले को थियो यो अनेको भावना प्रती मेरो कुने दभाप परना सके को थिये न नत मायो आभास लाई हटाउना नेचाहां थे मन खुशी होना लागे को थियो मरभुमी मा पैक पैक दी पारेको लाई पानी दिता जुन महस सुन्थियो उसको अंगाल को न्यान वश्पर सले मले तेही अनुफाप दिने गर्थियो बिस्तारे बिस्तारे डुप दयी छु तिम्रो माया को सागर मामा दुखा आसू सबयी बिर्षेरा रम न चाहां छु तिम्रे न्याहान वंगाल मामा खुला पंक फिजाई आकास मा उड़े को चरी जैं मुक्त हुना चाहां छु मा तिम्रो माया मा डूपना चाहांचुमा तिम्रे माया मा रमना चाहांचुमा रोहिद जोन छेटरीको योगीतले मेरो mij दिलाई मेरो अवस्थालाई दर्साई रहेको महसर सुन्थिय मलाई उसको हरेक शब्द महनो मेने लागी बनेको महसर सुन्थियो तर इस तो नहोस्मनी किना आकास ले मिरो जिवन मा योटा साथी बंदापनी प्रेमी को घुमिका खेली रहे कुथियो आकास आपनो हर एक शबनालाई मसंग जोडे रा बयान गरने गर्थियो उसले दिन हो मलाई साथी बंदापनी योटा प्रेमी को रूप मा महसुस करहूने गर्थियो आकास रम्मो बीच योटा अनोटो नाथा गासी नगवय कुथियो बननालाईता हानी एकरकालाई मात्रे योटा साथी को रूप मा देख्यों तरह भावना को रंग्र रूप भने और केचियो इसरीने अलमल भाय का भावना को साथ मा नोट इक भाय को पनी एक बर्षा पूरा वईचा केगो ठियो मन मा खेले का अनेक कुराहरूर प्रश्ण मा आकास लाई सोधना चाहां थे उसलाई सोधना मन धियो मेरो मन मा आये का एहे अनेक भावना के तिमरो मन मा पनी आउँचा आकाश के तिमिलाई पनी हमरो समंद को नामले सताई रहे को आकाश के तिमिलाई पनी मैले तिमिलाई गरने जत्तिने निश्वार्था माया गर्षा वाकाश के ती मिलाई पनी ती मिले देखे को जुन सपना छा हामे संग गई भई को अवस्थामा बीपनामा परिनात गर्ना मन छा आकाश मन मा खेले का अनेक प्रश्ण माउ संग शोदना चाहां थे तरपनी मला युटा ठूल डर दियो डर के यो गर्नो ठीक होलाता कते ही मा मात्र ता अई ना युँ सब महसुस गर्ने या कते ही आकाश ले हमरो समन दालाई तिस्तो रूप मा हेरे के चाही ना की मैले यस्तो गर्ना ले कते आकाश र मेरो समन दा बीगरीने ता है ना काते मेरो यो सोच ले साथी कुजन रूप आय कुछू त्यू पनी जाने तो है न इस ते डर ले करता ने मनमा अएका अनेक भावना लाई कुम से आयरा राखते आपनो भावना बयान करना सकने हिम बजू ताउना सकी रहे कुछी न मनमझा अनेक भावना लेहाने पनी, आकास प्रती मीरो माया जन जन गार्णा होदे गए गोथियो इस्ते करी, फेरी पनी समय बीती रहे गोथियो इत्ति कही माँ मेरो बद्दे एक्तमी नौ जखाई पुके गोथियो मैं वद्ध को एकसाइटमेंट कोईले पने हुने कर थे ना तार यू पाले मन वनड़ पने बहुर्ड ि आकास को भीहवियर मां एकसाइटमेंट जालकिये को महहसस गरी रहे कुथिये जसले अन्ही मन पने निक कीख खूश दी रहे कुथियो अनि आकास को एक्साइटमेंटले मायपने एक्साइटेर कराई रहेगो थियो हामिले आकास म और मेर् runway वईने मात्रा भायरा मेरो बद्दे सेलिब्रेट करने दिसीजन नियो मेरो बद्दे मंगसेर साथ गते थियो तेसेले हमी चागते राती जें तीन दाना भाईरा होटल मा मनावने 12 गुजे केक काटने औनी संगे बसने प्लान गरे का थियों प्लान गरे अनुशार ने सबई भाई रहे को थियों मनिक्के खूशी थियें लाग थियों जीबन मा इस तो खूशी पहीलो पल्टा अनुपप करे को थियें चागते साज हमी युटर रेस्टोरेंट मा भेट भाईरा दिनर करे रा होटल मा करेब साड़े 10 बजे पुगे को थियों तेस बशी बाईनी रा अखास मिले रा रूम डेकोर गरना थाले मा फ्रेस भाईरा रेडी भाईरा आउदा 12 बजने लागे को थियो सब़े जाना रेडी भाईरा 12 बजे केक काट्यों निक एख फूसी लागी रहे को थियो आफनों उमेर बढ़नु को पीर भांदा पने बढ़े को उमेर मा जिन्दकी पिताउने साथी पाय को जस्तो महसुस भाई रहे कोशियो करिब एक बलचे थिरा केक काट्ने फोटो खिचने सब पे सक्खियो अनि बध्यकु दिन पनिके सुतनू भानेरा हामिले ड्रेंक करने प्लान गर्यां बईनी जाई मत एक्तमी थागे कोशु अजर अरु करनो ड्रेंक भानेरा आफुचे शुती तेसे ले उसला दिस्ट्रप न होश बानेरा मर आकास आकास को रूम मा गईरा ड्रिंक करना थालियों गफए गफ मा हामिले धेरे इने खाय को रहे सम लागना थाली सके कोशियो सरी ले होश हलका गुमाउँ देथियो आमी दुबई जाना होश माँत थियों तर आफुला एक कंट्रोल गरना सके रहे को थिये नौ यही सबकंचेस भाईरा हामिले आफुनो एमोशन मा कंट्रोल गरना सके नौ अनि हामी बीज फिजीकल डुलेशन होना पुग्यो कती बिला की भईरा निदाएचो थाई भएना दिहाना उठे सी आ फुला अजम्मा लागी रहे को थियो मन मा भावना को पहीरो गई रहे को जियो मनले आकास को भावना पनी मेरो दस्ते जा उसले पनी मना तेही नजरले हेर छावने बिशवाज करे तेसेले मैले बैनीलाई घर जाना भने आनि आकास संग एकले लांज करने डिसाइड करें लांज करने बिलामा आकासलाई आफनो मनको सप्पे कुरा भन्छु आनि रोमेंटिक गई मा प्रपोस गरेरा आजो को दिनलाई स्पेशल बनाऊचु भने प्लान गरेको थिये मेरो यो प्लान मा बैनीले पनी सप्पोर्ट गर देए आफु जानो भन्दा अगारी सप्पे आरेंज मेंट करेरा जान्चु भनेर भनी आनि मार आकास आफनो आफनो रूम मा गईरा रेडियोना थाल्यम मा रेडियो मुदै थिये एत्तिके मा मेरो रूम को डोर बेल बाजयो डुका खोलता आकास थियो आकास आफनो भीत्र भने आनि उसले हैना सुनाना लान्चंगे नगरमला मा जान परने भायो भन्यो उसको यो सब्दले मला एकके चोटी सयोता छूराले हाने दस्ते भायो चियो मुटुमा एकतमे पीटा महसुस भायो चियो सार ए मन दुख्यो तरोपनी मैले नाइ बन्ना सकी न किना खी आकास मेरो लागी निकेईने प्यार भायो चियो हस हुँचा निता पची गरम लाने लांच कुने दिन संग गई एती भने आनी सामान प्राक गरेरा घर जाने भायम आकासले मचा इनिस्की आलचुला ती मिराम्र संगा घर जाओ भनेरा बनेओ अनी हग गरेरा तेहां बाटा ही डियो जिबन मा पहिलो पटक कसे लाए आफनो मन को भावना खोलने हिम्मत करे की थिये तो रत यो दिन सफल भाये ना मले आफनो भावना पुखना न पाये कमा एक्तमे पीडावई रहे को थियो आकास लाए अचानक क्य भायो को तेही एमर्जेंसी के हीता पारे ना भने बाड़ी चिंता लागी रहे को थियो मै ले आकास लाए घर पुखना साथ कॉल गरे उसको फोन उठे न तो दिन भर मैं ले जेंजेंड मा उसलाई खबर सोधनाला कॉल करें तर उसको फोन उठे न एतिके मा रात पर्यो राती कोशिस करदा पने उसको फोन उठे न एस तो इपीडा मा निदाये शू बिहाना आखा खोलना साथ पनी मैं ले फेरी पने आखास लाईने फोन करें उसले देरे पटक फोन करने कोशिस करें तर उसको फोन सुइच अफ थियो उसको फोन लगातार एक खपता सम्म मा अफ बाई कुछियो उए सरी हराउंदा मेरो आत्माले सरीर छोड़ना थाली सके कुछियो मा बाचे रानी आफुलाई मरे को महसुस करते थिये जुदो लास पने को थिये ना खाना मन लाग थियो ना तो कोई संगा बोलना मेरो ओड बाचा हासो मान उस देई को लागे गाय पधायको थियो आखा बाचा आशो नदी जस्तो बगे को बगे होन्दियो ना कोई थियो आफनो भावना बयान करना को लागे साती लाई बनाम बने पनि की बनाम? आकास रहा मा कईले बॉइफ्रेंड गॉर्फ्रेंड हो भाने रभाने कुछी ये ना साथी संगा अफुन दुखा बयान करना हिम्मत पने आये ना का बाटा सुरुकरम भनना अनि की भानाम कसरी भानाम उमेर को थियो इस्ते इस्ते कुराहरू दिमाग माँ थियो आकास सोचल मीडिया माता अक्टिव थियो पोस्ट, स्टोरी, हाली रहे को हुन थियो तर मेरो मेसेज को रिपलाई कईले पने गरे न मैले मही नव सम्मा आकास ले मेसेज गरें, कौल गरें तर आ उता बाटा न मेसेज को रिपलाई आयो न तसीन ने भायो उसको परिवर्थन भयको बेभारले मला पागल बनाये कुछीयो मा सहन चकने परिस्तिती बन्दा देरे माथी पुगी सक्के कुछीये मला ये आकास संग बेटेरा एक पल्टा कुरागर न मन्थियो उसला ही सोधना मन्थियो आकास ते मिले किन गरे वेस्थो किना एससे केई न वनी गएव आकाश मबाट टाड़ा के गल्ती बहए मेरो सबई सोधना मन थियो उसले देखाएको संगई भाईको सपना केका लागी थियो आकाश पानेर सपपई प्रश्ण को उत्तर चाहिएको थियो मला आकाश बाटा तरह आकाश को लागी साइद मा मरी सकेको थियो उसले मलाई ब्लोक तो कईले गरे न आकाश अगाड़ी ने राखेर मलाई उसले आफनों दृष्टी बाटा हटाएको थियो देखाऊना नसकेको चोट की हो भन्ने भोगी राखो थिये पिडामा राद भर छट पटाए रा मही नो भिताऊना लाएको थिये बाहीरी संचार कोस्तों छा भन्ने पनी नहरे को तीन मैना पुग्ना लागी सकेको थियो आफ वो बाचने आधार ने चाई न, सास ता चली रहे कोछ, तरो मेरो जीवन को आधार ने गुमे को चाँ जस्ते हुन्थें मलाई इत्ती कई माँ चार मैना जस्ते बीती सके को थियो एक दिन अचानक आकाश को स्टोरी है न भूगे स्टोरी खोल्दा मत छांगा बाटा खसे को जस्ते बाए स्टोरी थियो उसको रा उसको गर्फरंड को फोटो अनि लेकिया को थियो हैपी फिफ्थ अनिवर्शरी माई लव माईले यो हेर न सकी न आफनो सरीर काटे र आफ़े मुटु निगाले र फाल्दिम दस्ते बायो मुटु ले एत्ते गर्यो बीरा दियो तेदी बेला लाग्यो कि मरना देरे साजीलो छ यो हेर न भांदा अनि आफुले अब यो बांदा बड़ी सहन सक धिन अपनने सोचे दा तो दिन मैले आकास लाए ब्लोग गरें सोशल मीडिया बाट फोन सब पेठाउं बाट निक्के गार भायो तर तेस दिन साइद पईलो पटक मन को दबाब भायर पनी दिमागले साथ दियो अनि ब्लोग गरने हिम्मत आयो साइद तेस दिन लिये को तियो सान नो हिम्मत लेनी मला आकास नाम बाटा ताड़ा जाना थोर ये भायपनी सोचिलो गरायको थियो आकास मेरो जिन्दकी मा एवटा हुरी जसरी आयो अनि साहरा खुसी समेटेरा एककेई साथ लियेरा गयो मेरो हजारों प्रश्ना अनि उत्तर स्वरूप केई पनी छोडेरा गयेको थिये न आजोई हो एंसिडेंट भायको तिन बरसा भायो मनत देर ए सम्हाले कुछू तरपनी हरेक बरसा ति मिले मला आफू जन्मेको दिन जिन्दगी बहर इलाई पुगने चोड़ दियो आकाश आफू जन्मेको दिन एत्ती नरामरो साहेद मला वन्दा बड़ी कस्तेले पनी लागते न होला इसलाई म महेमा धोका भनम की विस्पास मा धोका भनम आकाश साइद माफुलाई ए अफने भावना बाटा दोका खाय क्या आयू शावने रबुस्ताशू तिमिलाई धन्यवाद आकाश तिमिले एक दमे अदबूत गिफ्ट दिये रगाई काशू जुन बाद देग इफ्ट लेए मालाई मुटू दुखाउना जिन्दा की बारी लाइप उगेगो शाव